जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आपसे बता दें बिग ब्रेकिंग है, बिहार लोक सेवा आयोग 15 नेहरू पथ पटना। यहाँ पे देखेंगे अड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा का परीक्षाफल घोषित कर दिया गया है। जैसा कि आपको मालूम है, कल ही और आज भी लगातार दिया गया था कि 27 तारीख को घोषित कर दिया जाएगा और अभी आपका रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। तो सभी सफल उम्मीदवार को बहुत बहुत बधाई, शुभकामना। यदि आप किसी कारण से एक पॉइंट, एक अंक, दो अंक से असफल हो जाते हैं तो आप टेंशन ना लें, आपका लगातार फिर बीपीएससी का एग्जाम है, उसके तैयारी को देखें। और आप इससे एक बात बता दें, यदि आप किसी कारण से किसी भी सब्जेक्ट में आप अपना आकलन करके आगे बढ़ने का प्रयास करें। देख सकते हैं बारह दो दो हज़ार तेईस को राज्य के 38 जिला में अवस्थित 806 परीक्षा केंद्रों पर आयोजित हुई उक्त परीक्षा में शामिल कुल यहाँ पे देखेंगे दो लाख अंठावन हज़ार छत्तीस अभ्यर्थी, यानी कि दो लाख अंठावन हज़ार छत्तीस उम्मीदवारों के ओएमआर उत्तर पत्रिका पत्रों को स्कैनिंग आदि के आधार पर मूल्यांकन कार्य संपन्न करते हुए संयुक्त मेधा सूची तैयार की गई है। इस प्रकार अड़सठवीं संयुक्त मुख्य प्रतियोगी परीक्षा हेतु आयोग कुल, यहाँ पे देखेंगे कुल उम्मीदवार की बात करेंगे तो यानी कि 3590 अभ्यर्थी को सफल घोषित किया गया है, जिनका अनुक्रमांक क्रमवार यानी कि नीचे बाएं से दाएं के तरफ में दिया गया है। आप देख सकते हैं, ये आप केवल देखेंगे 3590 अभ्यर्थी। दूसरी बात आपसे बता दें, दो लाख अंठावन हजार छत्तीस अभ्यर्थी जो एग्जाम में बैठे हुए थे, आप ध्यानपूर्वक देखेंगे बहुत सारे अभ्यर्थी, चूंकि मात्र 3590 अभ्यर्थी ही पास हुए हैं, तो जो भी अभ्यर्थी किसी कारण से असफल हैं तो उनको हतोत्साहित नहीं होना है, उनको फिर एक बार लग जाना है अच्छा तरीका से। History, geography, polity, economics, science, जहां भी करंट अफेयर आपकी चूक हुई है उसको देखकर दूर करेंगे। यहाँ पे देखेंगे और टिप्पणी में क्या लिखा गया है, लिपिकीय टंकन भूलवश हुई किसी कारण से परीक्षा फल में संशोधित हो सकता है। यदि किसी भी कारण से कोई चूक हुई होगी तो उसमें सुधार किया जाएगा। दूसरा में देखेंगे उपयुक्त सफल उम्मीदवार को आरक्षित कोटि के यानी कि जीरो एक से दर्शाया गया है, इनके अंतर्गत 1631 अभ्यर्थी सफल है। अभ्यर्थी आर्थिक रूप से कमजोर अभ्यर्थी वर्ग को जीरो सेवन से दर्शाया गया है, इसके अंतर्गत 331 अभ्यर्थी सफल है। अनुसूचित जाति की बात करेंगे तो जीरो दो कोटि के अंतर्गत चार सौ सतासी उम्मीदवार सफल है। अनुसूचित जनजाति की बात करेंगे तो इनको दर्शाया गया है जीरो तीन कोटि के अंतर्गत बावन अभ्यर्थी सफल है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग कोटि के जीरो फोर से दर्शाया गया है, इसके अंतर्गत चार सौ निन्यानवे अभ्यर्थी सफल है। पिछड़े वर्ग की बात करेंगे तो जीरो पाँच कोटि के अंतर्गत पाँच सौ सत्ताईस एवं पिछड़े वर्ग महिला की बात करेंगे तो जीरो छः कोटि के अंतर्गत तिरसठ अभ्यर्थी सफल है। कुल मिलाकर पैंतीस सौ नब्बे उम्मीदवार सफल हैं। यहाँ पे क्रमवार दे दिया गया है और जो भी महिला अभ्यर्थी सफल है उनको पचास हज़ार रुपया मिलेगा यदि वह पहले नहीं सफल हुई है या पहले नहीं रिसीव की हुई है तब। यहाँ पे फिर आगे देखेंगे उपयुक्त पैंतीस सौ नब्बे उम्मीदवारों के दिव्यांग के दिव्यांगता के आधार पर तय क्षैतिज आरक्षण के अंतर्गत सफल घोषित करते हुए इकतीस दिव्यांगजनों को और बत्तीस मूक बधिर को और बीस अस्थि दिव्यांग को एवं तीस मनोविकार यानी बहु दिव्यांग को सफल घोषित किया गया है। उक्त यहाँ पे देख सकते हैं पैंतीस सौ नब्बे उम्मीदवार यहाँ पे स्वतंत्र स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोता और पोती के लिए कुल पचास उम्मीदवार को सफल घोषित किया गया है। और आप यहाँ से देख सकते हैं जिसमें से सतर सत्रह उम्मीदवार गुणागुण के आधार पर अपनी अपनी संबंधित कोटि में सफल उम्मीदवारों की सूची में शामिल हैं एवं तैंतीस उम्मीदवारों को क्षैतिज आरक्षण के आधार पर सफल घोषित किया गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आरक्षणवार कोटि जो दिया गया है। एक बात मैं आपसे बता दूं, आप जो भी अभ्यर्थी लगातार उस समय कमेंट कर रहे थे कि नब्बे से बानवे के बीच जनरल का कट ऑफ नहीं रहेगा, वो यहाँ पे देख लें और Exam Tour चैनल के द्वारा जो कट ऑफ जारी किया गया था उसको भी आप देख लें। सभी अभ्यर्थी यही बोल रहे थे कि सीट कम है, सीट कम से नहीं होगा, क्वेश्चन का जो लेवल था, क्वेश्चन का जो पैटर्न था वह देखेंगे और उसके बाद कट ऑफ निर्धारित करेंगे। तो जो भी कमेंट कर रहे थे यहाँ पे देख लें, लगभग जितने भी चैनल है, जितने भी शिक्षक हैं, नब्बे से पंचानवे या बहुत सारे लोग कुछ को छोड़ दिया जाए तो पंचानवे से सौ बोले थे। अब यहाँ पे थोड़ा सा कटअप देखेंगे। Exam Tour को आप सब्सक्राइब कर लें, हमेशा किसी भी एग्जाम का अपडेट आपको समय से पहले और दूसरी बात बता दें सटीक और प्रमाणिक देने के लिए जाना जाता है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे कटअप देखेंगे, अनरिजर्व का इक्यानवे गया है, अनरिजर्व फीमेल का चौरासी है, ई ई डब्ल्यू एस की बात करेंगे तो सतासी पॉइंट टू फाइव है, ई डब्ल्यू एस फीमेल की बात करेंगे तो इक्यासी पॉइंट टू फाइव है, एस सी की बात करेंगे तो seventy nine point two five है, एस सी फीमेल की बात करेंगे तो sixty six point five zero है, एस टी की बात करेंगे तो चौहत्तर गया है यानी कि सेवेंटी फोर है, और एस टी फीमेल की बात करेंगे तो sixty five point seven five है, ई बी सी की बात करेंगे तो एट्टी सिक्स है। यानी कि मैं ये भी बताया था कि इस बार मैक्सिमम संभावना है, भले पॉइंट ही अधिक क्यों ना रहे। और इस बार आप देखिएगा ईबीसी का कैटेगरी कट ऑफ और ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ में एक अंक दो अंक का अंतर देखने को मिलेगा और वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी अंतर मिला। चूंकि होता क्या है, बहुत सारे जनरल अभ्यर्थी हैं जो कि ईडब्ल्यूएस बनवा लिए हैं, तो अब उनका कट ऑफ हमेशा इजाफा होगा। पहले ऐसा नहीं बना हुआ था, जिसके कारण कि उनका कट ऑफ एससी से भी कई जगह कम चला जाता था, लेकिन अब वो ऐसा नहीं होने वाला है, इस बात को आप समझे। आगे थोड़ा सा बढ़िएगा तो ईबीसी आप देख लिए, ईबी, बीसी की बात करेंगे तो सत्तासी गया है, सत्तासी पॉइंट फाइव सेवन गया है, इसमें ई डब्ल्यू एस से अधिक चला गया है यानी कि फाइव पॉइंट फाइव जीरो अधिक गया है। आगे देखिएगा बीसी फीमेल की बात करेंगे तो अस्सी गया है, बी सी एल इसमें केवल महिलाएं आती हैं बी सी एल में, तो यहाँ पे देखिएगा अठहत्तर पॉइंट सेवन फाइव गया है। डिसेबल में आप देखेंगे तो sixty nine point five zero गया है। डिसेबल सभी का देख सकते हैं, एक का छोड़ दिया जाए यानी कि ऑर्थो वालों का, तो उनका उनासी पॉइंट टू फाइव चला गया है। बाकी लोगों का आप देख सकते हैं यानी कि सत्तर के बीच में है। मेरे द्वारा यह भी बोला गया था जितने भी अभ्यर्थी का पैंसठ है वो भी अपने आप को संयम रख सकते हैं डिसेबल वाले, यानी बासठ पॉइंट गया है, चौवन पॉइंट सेवन फाइव गया है। और यहाँ पे देखेंगे एक्स फ्रीडम फाइटर की बात करेंगे तो 80.75 गया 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 है, यानी कि फ्रीडम फाइटर वाले 80 प्लस वाले अपने आप को सुरक्षित मानते थे। यहाँ पे देख सकते हैं उपयुक्त परीक्षा में भाग लेने वाले सभी उम्मीदवारों के अंक पत्र आरक्षण कोटिवार कटअप अंक सहित शीघ्र आयोग के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। मार्कशीट कॉलम के अंतर्गत प्रकाशित किए जाएंगे, जिन्हें उम्मीदवार अपना अनुक्रमांक एवं जन्मतिथि एवं निबंध संख्या एवं जन्मतिथि डालकर डाउनलोड कर सकेंगे। तिथि है 26 मार्च 2023, यानी कि ये जारी कर दिया गया है आज ही के डेट में। दूसरी बात आप ध्यानपूर्वक सुने समझेंगे, जिस तरीका से बीपीएससी आयोग अपने आप में सुधार कर रही है, यदि सभी आयोग इस इस प्रकार से सुधार कर लें, यानी समय से एक दिन पूर्व रिजल्ट दे देना। और सबसे पहले मैं बता दूं, बीपीएससी के चेयरमैन को बहुत बहुत बधाई, माननीय मुख्यमंत्री जी को, शिक्षा मंत्री जी को और उप मुख्यमंत्री जी को। लेकिन जब आप बीएसएससी पर देखा जाता है, जब अन्य आयोग पर देखा जाता है, तो वहाँ ये लोग शिथिल हो जाते हैं। उनको भी आगे करने का प्रयास किया जाए ताकि जो भी अभ्यर्थी है वो अपने आप को आगे बढ़ा सके। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।